बिलासपूर के लोगों के लिए एक अच्छी बात है कि कोठी पूरा में निर्मानाधीन एम्स के तीन बिशेशग्या चकित्सक अब क्षेत्री हस्पताल बिलासपूर में अपनी सेवाएं देंगे चकित्सकों में एक रेडियो लाजिस्ट एक एंटी और नेतर चकित्सक सामिल हैं एम्स की ओर से सोमबार को क्षेत्री हस्पताल परसासन को एक पत्तर मिला बही इन बिशेशग्या चकित्सकों ने सोमबार को क्षेत्री हस्पताल पहुंचकर चकित्सा अधिक्षक डाक्टर नरेंदर भारद्वाज के साथ मसीनरी का नरिक्षन भी किया, उन्होंना अल्ट्रासॉंड की मसीनों को चेक किया जो वर्किंग कंडिशन में हैं। चकित्सा अधिक्षक डाक्टर नरेंदर भारद्वाज ने बताया कि सोंबार वो शुकर भारद्वाज को रेडियो लॉजिस्ट अपनी सेवाईं हस्पताल में देंगे, जबकि E&T वो नेतर चकित्सक हर मंगलवार को अपनी सेवाईं देने के लिए हस्पताल में पर शुकर चकित्सकों की इस सेवा से बिलासपूर के मरीज़ों को काफी सुविधा मिलेगी, आपको बतादें कि लंबे समय से बिलासपूर हस्पताल में रेडियो लॉजिस्ट ना होने के कारण मरीज़ों को भारी समस्या का सामना करना पड़ रहा था, मजबूरी में मरी मरीज़ों को नीजी स्वास्था संस्थानों में अधिक पैसे खर्च कर अल्ट्रा सौंड करवाना पड़ता था, लेकिन अब एम्स के चकित्सकों द्वारा या अपनी सेवाएं देने पर मरीज़ों को काफी रहत मिलेगी, उन्होंने अल्ट्रा सौंड के लिए यहां वहा क्योंकि रेडियो लॉजिस्ट चकित्सक सब्ता में दो दिन यानी सौंबार और शुक्रवार को ही अपनी सेवाएं देगे आज हमारे पास एमस बिलास्कोर से डोक्टरिया हाए थे उनके दोर एक लेटरा में जो है झो है मिलार उसके दोरा वहां से हमारे को सौंबार वार्वार को प्तारियो लॉजिस्ट को हम पाइट किया गया है वो अपनी सेवाएं आम आप दिया करेंगे और मंगल भार को जो हमारे को E&T और AI के डौक्ट इक द्यूप्ट ताविया करेंगे। फेर उसके बाद हमारी ड्रॉक्ट आपके अपनी घूक्त आपर समय पदाएंगे। तो आज उन्होंने देखके अपना नेक्स फ्राइडिक से जो अपना काम यहां सुरू कर देगे काल जो हमारे आई एंटी के जो ड़क्तर साथ हैं काली यहां आकर अपनी सेवाय में देंगी इससे जो यहां की पबलिक को थोड़ा बहुत बड़ी रहत जो एक मिल जाएगी लेकिन जो अमरे को छोड़के जितने अट्रा साउंड होगे वह हम लोगों को उस डेट पर बलाया करेंगे ताकि लोगों को उसका कुछ प्राइन पर थामारे को मिलेगे